नमस्कार, ओम शांति। बातें हमारे काम के में आज फिर आपका एक बार स्वागत है। मित्रों, पिछले एपिसोड में शायद आपने ध्यान दिया होगा कि हमारे ब्रह्मा कुमार नथमल भाई जी, जिन्होंने आपको अपना अनुभव सुनाया और साथ ही साथ किस तरह से वो आध्यात्मिक रहस्यों को अपने जीवन में जनमानस तक पहुंचा रहे हैं और अभी तक भी पहुंचाने का पुरुषार्थ कर रहे हैं। मुझे लगता है कि कुछ समय तक उन्होंने बहुत ही ज्ञान दिया है जो अभी तक हमारे तक नहीं पहुंचा है। आज फिर हम उनका इस कार्यक्रम में स्वागत करते हैं और कुछ आध्यात्मिक रहस्यों के बारे में बातचीत करते हैं। आइए स्वागत करते हैं हमारे ब्रह्मा कुमार नथमल भाई जी का। भाई जी, आपका इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत।
ओम शांति, आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद, आपने हमें याद किया।
जी। <laughs> भाई साहब, आपने कहा, आपका हमने जब वो परिचय देखा, उसमें आपने कहा कि 1985 में आपने भारत एकता युवा पद यात्रा की और जो माउंट आबू से लेके दिल्ली तक है, जो 1400 किलोमीटर की दूरी में है। तो आपके मन में ये पद यात्रा ही क्यों? क्योंकि बहुत सारे लोग जाते हैं अमरनाथ की यात्रा, शिव की यात्रा के लिए बहुत नंगे पाँव ये सब कर, आपने ये युवा पद यात्रा ही क्यों चुनी?
शायद आपको याद होगा या आपने सुना होगा, क्योंकि आपका क्या एज है मुझे नहीं मालूम, लेकिन 84 में
जी। जी।
इंदिरा गांधी जी का मर्डर हुआ था, जो भारत की प्रधानमंत्री थी।
जी।
उसके बाद में एक बहुत बड़ी दहशत देश में फैल गई थी।
जी बिल्कुल।
तो brahmakumaris ईश्वरीय विश्वविद्यालय हमेशा हमेशा देश और समाज के लिए काम करता है, करता रहा है।
हम्म।
1936 से 37 से आज तक। तो हमारा भी एक उत्तरदायित्व बन जाता था कि माहौल एक ऐसा बन गया था जिसमें बहुत ही दहशत थी, लोग इनसिक्योर फील कर रहे थे।
जी। अच्छा।
तो उस समय अनेक संस्थाओं के द्वारा अलग-अलग तरीके से प्रयास किए जा रहे थे।
हम्म।
प्रजापिता brahmakumaris ईश्वर विश्वविद्यालय ने ये एक प्रयास किया कि हमारे युवा भाई बहन भारत के कोने कोने से पदयात्राएं करेंगी।
अच्छा।
और उसका उद्घाटन जो है माउंट आबू में उस समय के जो राष्ट्रपति ज्ञानी जैल सिंह जी थे, उन्होंने इस पदयात्रा का उद्घाटन किया था।
हम्म।
तो मैं उड़ीसा स्टेट में रहता हूँ, वहाँ से भी पुरी से भी दिल्ली तक एक यात्रा निकली।
अच्छा।
ऐसे हमारे सोमनाथ से दिल्ली, कलकत्ता से दिल्ली, ऐसे अनेक स्थानों से, रामेश्वरम से दिल्ली, ऐसे हमारी यात्राएं निकली थी।
ये पदयात्रा ही थी?
पद यात्रा ही थी टोटल। उसमें चार महीने से कोई चार महीने की, कोई दो महीने की, कोई ढाई महीने की, जैसे जैसा दूरी था। तो मैंने ये हमारी सेंट्रल पदयात्रा थी क्योंकि इसमें पूरे देश के लोग जुड़े थे।
अच्छा।
वो एक स्टेट के वाइज था, रामेश्वरम से दिल्ली, तो वहाँ के लोग थे, यहाँ से एक लीडर भेजा गया था।
अच्छा।
तो मेरा मन था, क्योंकि मैंने पिछली बार बताया था कि मेरा जन्म स्थान राजस्थान से है, तो मेरे मन में था कि राजस्थान लोग के लोगों को और इन भावनाओं से जोड़ा जाए,
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म।
तो इसलिए मैंने इस केंद्रीय पदयात्रा में भाग लिया। तो ये वैसे तो दिल्ली यहाँ से बाई ट्रेन जाएंगे तो 700-800 किलोमीटर है, लेकिन हमने वो सीधा रास्ता नहीं चुना, हमने गांव-गांव का रास्ता चुना। और उस समय हमारे सेवा केंद्र भी इतने नहीं थे,
अच्छा।
लेकिन हमें सहयोग पब्लिक का बहुत मिला।
अच्छा।
हम जहाँ जहाँ भी जाते थे लोग हमारा बहुत ही दिल से स्वागत करते थे। कई बार तो ऐसा हुआ, हम जैसे ही पहुँचे उस वर्ष जो है वो बरसात नहीं थी राजस्थान में, और राजस्थान में बरसात होना एक बहुत बड़ा पर्व माना जाता है, क्योंकि राजस्थान में आज तो फिर भी राजस्थान जिस रूप में आप देखते हैं उस रूप में राजस्थान का वो रूप नहीं था।
अच्छा। बिल्कुल। हम्म। नहीं।
उसका कारण क्या था?
हम्म।
क्योंकि यहाँ पर बरसात की हमेशा कमी रही, इसलिए यहाँ के लोग अपना बिजनेस के लिए, धन कमाने के लिए, अपना पेट पालने के लिए बाहर गए।
अच्छा। हम्म। बाहर जा बाहर जाते थे।
तो इसलिए जहाँ भी हम पहुँच जाते थे, ये तो ईश्वरीय शक्ति थी, बरसात होती थी, लोग इतने खुश हो जाते थे कि ये कौन आए हैं, ये फरिश्ते आए हैं।
हम्म।
और हमें डेली करीब 40 किलोमीटर, 35 किलोमीटर पैदल यात्रा हम करते थे। और जितने भी रास्ते में गांव आते थे, हमने टीम, हम करीब 20 बहनें थी और 30 भाई थे, 50 का ग्रुप था हमारा।
अच्छा।
तो जिस रास्ते में जो भी गांव आते थे उन गांव के अंदर जाकर के हम बताते थे कि ईश्वरीय शक्ति से जुड़ो तो सब समाधान हो जाएगा।
हम्म हम्म।
इसलिए क्योंकि व्यक्तियों तक पहुंचने के लिए, समाज की इकाई तक पहुंचने के लिए सबसे अच्छा साधन है पदयात्रा।
हुँ, हुँ। अच्छा।
इसलिए मैंने पदयात्रा का विचार रखा और मैं इस पदयात्रा में भाग लिया, जो जीवन की एक बहुत बड़ी यादगार बन गई।
हुँ। बिल्कुल, बिल्कुल।
क्यों? क्योंकि अनेक गांवों के अंदर जाने का मौका मिला और अनेक लोगों से बहुत आनंदमय लगा।
हुँ, वो जीवन भी फिर आपको आनंदमय ही बिल्कुल, बिल्कुल।
शुरू शुरू में इतना अभ्यास नहीं होने के कारण थकावट महसूस होती थी, लेकिन जैसे ही हम पहुंच जाते थे और वहाँ के लोगों से मिलते थे, वहाँ के लोगों का स्वागत स्वीकार करते थे, हमारी थकावट कहीं चली जाती।
हुँ, हुँ।
हमने लगाई, लगता नहीं था कि हम तीस किलोमीटर पैंतीस किलोमीटर चले हैं और फिर हम सुबह ढाई बजे तीन बजे उठ करके फिर तैयार हो जाते थे।
हाँ।
तो ऐसे हमारी ये जो करीब दो महीना तक हमारी यात्रा चली और जिसका सुखद अनुभव मुझे आज तक मानस पटल पर छाया रहता।
हुँ। अ, जहाँ तक देखा जाए कि पहले के कुछ जो साल थे उसमें brahmakumaris का जो जीवन था, बहुत सी बातें सुननी पड़ी, बहुत सी ऐसी अ, बातें सामने आई। क्या आपके समय में भी कुछ ऐसा समय आया जो लोगों के मुख के द्वारा brahmakumaris के लिए कुछ अपशब्द कहे गए तो?
उस समय brahmakumaris का प्रचार प्रसार इतना नहीं था।
हुँ।
तो हम जानते हैं कि कान में और आँख में दो आंगुली का फ़र्क है।
बिल्कुल।
तो जो लोग नहीं देखते थे, नहीं पास में आते थे, तो वो केवल सुनी सुनाई बातों पर विश्वास करके brahmakumaris को जो असलियत, जो ज्ञान है, जो ईश्वरीय शक्ति है, उसका अनुभव किए बिना नेचुरल है कि यहाँ यहाँ के जो नियम हैं उन नियमों पर उनको विश्वास नहीं होता था, तो इसलिए उल्टी सुल्टी बातें कहते थे।
हुँ।
हमने हमें भी लोग बोलते थे, हमने भी बहुत बार सुना है, लेकिन हमें उसको मन पर कोई असर नहीं होता था।
हुँ, हुँ।
क्यों? हमारे मन और बुद्धि में ये निश्चय था कि ये आत्माएं जो हैं अनभिज्ञ हैं।
अच्छा।
जैसे कोई छोटा बच्चा होता है, वो कहीं पर भी जाता है, अगर मान लो उस समय वो कहीं पर थोड़ी गंदगी भी कर देता है, तो क्या उसका बुरा मानते?
हुँ, हुँ, हुँ। बिल्कुल। हुँ।
उसको दूसरे लोग जो उसके रिलेटिव नहीं है फिर भी उसको उठा लेते हैं, उसको प्यार करते हैं, उसको चॉकलेट खिलाते हैं, उसको मिठाई खिलाते हैं, लेकिन कभी उसको कोई थप्पड़ नहीं मारता।
हुँ।
तो हमें भी वो बातें कोई जब लोग हमारे सामने बोलते थे तो हमें लगता था कि ये अनभिज्ञ हैं, बच्चे हैं, भले ही वो बड़े हैं लेकिन ईश्वरीय शक्तियों से अनभिज्ञ हैं, ईश्वरीय शक्तियों का उनके पास अनुभव नहीं पहुंचाना है, तो इसलिए हमें तो उनके ऊपर तरस आता था।
हुँ। जी, बिल्कुल, हाँ, नहीं पहुँचा था।
तो हमें कभी वो फील नहीं हुआ कि ये ऐसे क्यों बोल रहे हैं,
हम्म।
क्योंकि हमारी बुद्धि में यह था कि ये अनभिज्ञ हैं, ये इन पर तरस करके इनको सत्यता तक पहुंचाना है। तो इसलिए हमने उन बातों को परवाह नहीं करके, उन बातों को अनसुना करके हमारे सत्य ज्ञान को देने के लिए हमेशा अग्रसर रहे और आखिर उन्होंने माना।
बिल्कुल। हम्म। हम्म। तो जो पिछला दौर था और अब का जो दौर है और आने वाला जो समय है, ये तीनों में और आज के समय में आपको क्या अनुभव हो रहा है कि brahmakumaris इसमें इतनी उत्पत्ति, इतना उत्पादन हो, उत्पन्न, उत्पत्ति हो चुकी है या फिर और हो सकती है, या जो पीछे लो था वो ऊपर उठ के आया है? आपके जीवन में क्या एक्सपीरियंस है इस चीज़ का?
जब धीरे धीरे प्रजापिता ब्रह्मा कुमारी ईश्वर विश्वविद्यालय के नज़दीक लोग आने लगे, आत्माएं आने लगे, सभी कैटेगरी के लोग आने लगे, तब उनको सत्यता का धीरे धीरे पता चला, अज्ञानता का पर्दा उठता गया।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। पता चला। अच्छा।
जब अज्ञानता का पर्दा उठता गया तो लोग नज़दीक आने लगे और जब नज़दीक आने लगे तो उनको ये शक्तियों का अनुभव हुआ, ईश्वरीय ज्ञान का अनुभव हुआ, योग का अनुभव हुआ।
अच्छा। हम्म, हम्म।
तो उनको पता लगा कि हम तो गलतियां कर रहे थे, हमें तो इस चीज़ को लेना चाहिए, हमें अपने जीवन को इसमें लगाना चाहिए।
हम्म।
तो उन लोगों का जो अनुभव हुआ तो उन्होंने दूसरे लोगों को बताया।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो इस वजह से क्या हुआ कि अब जो है वो बात ख़त्म हो गई। और अब तो ब्रह्मा कुमारी ईश्वरीय विश्वविद्यालय में आकर के उसका मेंबरशिप तो वैसे हमारी कोई फीस से मेंबरशिप नहीं है, लेकिन इसके साथ में जुड़ने के लिए लोगों को एक अच्छा लगता है कि मैं एक ऐसे ऑर्गेनाइजेशन से जुड़ा हूँ जहाँ पर कि आध्यात्मिकता के सिवा कुछ दूसरी चीज़ है ही नहीं।
जी, जी। हम्म।
जो दूसरा को निस्वार्थ रूप से सेवा कर रहे हैं उनके पास में कुछ स्वार्थ है ही नहीं। तो ऐसे अब तो अपने आप से लोग ऑफर करते हैं कि हमारा मकान लीजिए, हमारा ये धन सफल करिए और मैं कैसे अपने जीवन को सफल बनाऊं उसके लिए उपाय बताइए।
हम्म।
तो अभी आने वाला समय तो और भी क्राइसिस का होगा, क्योंकि दुनिया के अंदर जो है अभी भी जो अंधेरा छाया हुआ है और एक दिन तो वो आएगा कि यहाँ पर मनुष्य आत्माओं की लाइन लगेगी।
हम्म। जैसे कहा जाता है कि टू लेट का बोर्ड लग चुका है, एक आपके जो मुरली चलती है उसमें बोलते हैं कि टू लेट का बोर्ड ये आ, लग गया है या फिर अभी लगना बाकी है? क्योंकि दर्शकों को पता लगना चाहिए कि अभी यहाँ पर समय ख़त्म होने वाला है या मतलब हमें पुरुषार्थ करना चाहिए। क्या कहेंगे इसके बारे में?
जो आपने बात कही टूलेट का बोर्ड, जैसे हम बचपन में या कोई भी विद्यार्थी जो एजुकेशन लेता है तो एजुकेशन लेता है तो एजुकेशन के अंदर परीक्षा होती है।
जी। हम्म। बिल्कुल।
परीक्षा की जब डेट डिक्लेयर हो जाती है और तो वो क्या करता है, उस प्रिपरेशन में लग जाता है। उसके बाद में पढ़ाई उसकी समाप्त हो जाती है, उसके बाद सिलेबस उसका कंप्लीट हो जाता है।
कम बिल्कुल।
तो इसी प्रकार से ये ईश्वरीय विश्वविद्यालय के अंदर भी जो ईश्वरीय पढ़ाई जो चल रही है उसका एक तरह से सिलेबस खत्म हो गया है।
हम्म।
तो अब तो केवल थोड़ा सा दौर बचा है। तो जैसे कि परीक्षा जब एक बच्चा जो है अगर शुरू से उसने अभ्यास नहीं किया तो केवल प्रिपरेशन लीव जो 10-12 दिन या 20 दिन का टाइम मिलता है उसमें केवल वो पढ़ कर के जो प्राप्ति करना चाहे, जो डिवीज़न प्राप्त करना चाहे, उसका बहुत टफ हो जाता है।
हम्म, हम्म,
तो ऐसा ही यहाँ पर भी है।
हम्म,
टू लेट का मतलब ये कहा जाता है कि हमारी जो पढ़ाई चल रही थी थर्टी सिक्स थर्टी सेवन से आज तक, वो जैसे सिलेबस एक कंप्लीट दौर पर पहुँच चुका है। तो अभी केवल वो अंतिम समय का दौर बाकी है जिससे कि हमारे जीवन के अंदर बहुत सारी परीक्षाएं आएंगी।
हम्म,
क्यों?
अच्छा।
क्योंकि परिस्थितियां बदलने वाली हैं।
हम्म, हम्म, हम्म,
और आपने देखा कोरोना काल में क्या हुआ, सब लोग जो है चाहते हुए भी घरों से, घरों के अंदर बंद हो गए।
हम्म,
किसी दूसरे को, किसी को अगर कोरोना हो गया तो वो उसका कितना ही नियरेस्ट रिलेटिव हो,
हाँ, बिल्कुल, हाँ, नज़दीक तक नहीं आता।
कितना ही घनिष्ठ रिलेशन हो, लेकिन फिर भी उसको छूना नहीं चाहता था।
हम्म, बिल्कुल, बिल्कुल।
तो ठीक इसी प्रकार से अब भी क्राइसिस और बढ़ने वाली है।
तो इस दौरान जी।
तो उस क्राइसिस के अंदर जो है वो अगर उसने शुरू से लेकर के जीवन के अंदर कुछ आध्यात्मिक शक्ति को ग्रहण नहीं किया होगा तो माने अचानक उस शक्तियों का अनुभव नहीं कर पाएगा।
हम्म।
इसलिए हम कहते हैं कि टू लेट हो गया है।
तो ये जो कोरोना का जो दो, दौर था एक, उस समय brahmakumaris के अंदर वो शक्तियाँ या जो आत्मा परमात्मा का जो ज्ञान आप देते हैं वो एक कैसे बैलेंस रहा कि जो पहले से जमा किया हुआ था वो, या उसी समय वो हम प्राप्त करते रहे?
brahmakumaris के अंदर जो है वो ज्ञान बहुत वर्षों से चल रहा है।
जी।
तो जो भाई बहन यहाँ पर जुड़े हुए हैं उनके अंदर भी एक जैसे भंडार हो गया है, वन थिंग।
हम्म,
दूसरी, ऑनलाइन हमारी क्लासेज चलती रही। तो आजकल जो साइंस ने जो टेक्निकली जो हमें साउंड कर दिया है, क्योंकि हर एक के मोबाइल में जो है जो ईश्वरीय महावाक्य वो आते रहे, उसको किसी ने सुना, किसी ने पढ़ा, तो हमारी पढ़ाई बंद नहीं हुई, हमारा राजयोग जो है वो अभ्यास बंद नहीं हुआ, क्योंकि कोई चीज़ का हमें स्थूल चीज़ें यहाँ पर नहीं है।
ओ, जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। कंटिन्यू कर। हम्म, हम्म। हम्म,
तो स्थूल चीज़ें कोई हठयोग नहीं है। तो हमारी जो आत्मा की जो संचालन करने के लिए जो शक्तियाँ हैं वो तो हमें परमात्मा से मिलती हैं, और परमात्मा से कोई हमारा बंद रिश्ता बंद नहीं हुआ, उसके ऊपर तो किसी का अधिकार है नहीं।
हम्म, बिल्कुल।
तो वो तो हमारा कंटिन्यू चलता रहेगा, चाहे कितना कुछ भी आ जाए, क्योंकि आत्मा का कनेक्शन परमात्मा से जोड़ लेते हैं तो उसमें कोरोना भी कुछ नहीं कर सकता।
हम्म। <laughs> जी।
तो इसलिए हमारे को कोरोना ने तो हमें बहुत कुछ शक्तियाँ प्रदान कर दी, क्योंकि उस कोरोना काल में हमारे को योग के लिए, क्योंकि हमें कभी कभी कहाँ जाना पड़ता है, कभी कहाँ जाना पड़ता है, वो जो फिजिकल हमारी ट्रेवलिंग थी वो बंद हो गई।
प्राप्त की है, जी। समय मिला। हम्म।
तो इससे हमारे तो फ़ायदा हुआ, लोगों को व्यस्तता लगी कि हम कहीं जा नहीं रहे हैं, क्योंकि उनके पास में कोई खालीपन है, उनके अंदर शक्तियाँ नहीं हैं, तो वो लोग बेचारे व्यस्त रहे, उनको मुसीबतें बढ़ी, क्योंकि मन को कहाँ लगाएंगे, हमारे पास तो पहले से साधन, तो इसलिए हमारे को तो खुशी हुई कि जो हुआ ड्रामा में अच्छा हुआ और समय मिला हमारी।
बिल्कुल। जाने हम्म। <laughs> बल्कि और समय मिला हमें।
मैं खुद अपने जो है उस समय छः घंटा सात घंटा दिन भर में हम योग कर सकते थे, क्योंकि अभी कार्य व्यस्तता के अंदर कभी कहाँ जाना होता है, कभी कहाँ जाना होता है, मेरा सेवा ऐसा है तो हम टाइम नहीं बैठ कर के टाइम नहीं देते थे।
हम्म। हम्म।
और इस कोरोना काल में हमारे को जो ये फ़ायदा हुआ, हम बैठ कर के सुबह दो घंटा, दोपहर को दो घंटा, शाम को दो घंटा से छः घंटा करीब हम बैठ कर के योग करते थे, परमात्मा से शक्तियाँ लेते थे और उन शक्तियों को देश की सेवा में, विश्व की सेवा में भेजते थे, वाइब्रेशन भेजते थे कि सभी आत्माओं के अंदर वो शक्ति आ जाए जिससे वो इस परिस्थिति को मुकाबला कर सके।
क्या आपकी सेवाओं से एक यहाँ पर मैंने पढ़ा कि सौ से ज़्यादा आपने देश और विदेश में आर्ट गैलरी म्यूज़ियम, मतलब वो उसकी एक प्लानिंग बनाते थे और एजुकेशन यानी कि पब्लिक तक आपने ज्ञान देने दिया और ज्ञान से उन लोगों को आकर्षित किया। तो ये म्यूज़िक आर्ट गैलरी से कैसे हम, हाँ, म्यूज़ियम आर्ट गैलरी से आपने कैसे इसको लोगों को ज्ञान दिया और अपनी तरफ ब्रह्मा कुमारी की तरफ आकर्षित किया, इसमें क्या गुह्य राज है?
म्यूजियम, brahmakumaris के जहाँ जहाँ बड़े बड़े सेंटर्स हैं वहाँ पर हमारी आर्ट गैलरी का निर्माण किया जाता है।
जी। अच्छा।
तो वो आर्ट गैलरी का निर्माण, उसमें तीन प्रकार के लोग काम करते हैं, एक पेंटिंग करते हैं, एक मॉडल करते हैं और एक कारपेंट्री।
अच्छा। अच्छा।
ऐसे तीन प्रकार के लोग काम करते हैं। तो पहले होता है कि हम उसको थीम बनाते हैं और जो भी ब्रांच वाले चाहते हैं तो वहाँ के हिसाब से हम एक थीम बनाते हैं, वहाँ के भाई बहनों का विचार लेते हैं और थीम को फिर प्रैक्टिकल मूर्त देने के लिए मेरे साथ में करीब चालीस लोग काम करते हैं।
हम्म। अच्छा।
मूर्तिकार हैं उसमें, पेंटिंग वाले हैं और कारपेंटर हैं। तो एक जगह करीब आठ दस लोगों का ग्रुप लेके जाता हूँ, तो जो थीम हमने डिसाइड की उनको हम उनको थीम बताते हैं।
थीम कुछ भी हो सकता है,
थीम हमारे ईश्वरीय ज्ञान से संबंधित होता है, हम बाहर की थीम पे काम नहीं करते हैं।
संबंधित हो। अच्छा।
हमारा मकसद होता है कि ईश्वरीय ज्ञान को जन जन तक पहुंचाया जाए, जिनके द्वारा उनको ईश्वरीय शक्तियों का अनुभव हो।
हम्म। अच्छा।
क्योंकि आज व्यक्ति जो है वो खाली है और उसके जगह जब व्यक्ति कहते हैं ना एम्प्टी माइंड डेविल्स वर्कशॉप, जब वो व्यक्ति खाली है तो उसके अंदर व्यर्थ चिंतन आते हैं, उसके अंदर नकारात्मक सोच आता है और नकारात्मक सोच आने से उसकी बीमारियां बढ़ती हैं।
बिल्कुल बिल्कुल। हम्म खाली है। हम्म, बिल्कुल। हम्म।
तो ईश्वरीय विश्वविद्यालय का ये काम है कि लोगों को पॉजिटिव विचार दें। तो पॉजिटिव विचार, सकारात्मक सोच देने के लिए एक ये माध्यम है। तो उस माध्यम से हम जगह जगह वो कार्य करवाते हैं और फिर वो पब्लिक के लिए ओपन करते हैं। पब्लिक उसमें आती है, वो विचार लेती है, वो दृश्य देखती है, वो आध्यात्मिक ज्ञान सुनती है।
तो उसमें क्या क्या चीज़ें आप रखते हैं? मतलब एक जैसे मूर्ति।
जी, उसमें हम जो है पहली बात तो ये रखते हैं कि मनुष्य जीवन के अंदर नैतिकता है,
अच्छा।
नैतिकता का विस्तार हो, नैतिकता जीवन में लोग लेके आए।
हम्म।
दूसरी बात देखते हैं कि आध्यात्मिकता क्या है।
ओके।
आध्यात्मिकता और धर्म दोनों चीज़ों को लोगों ने एक कर दिया है। हम कहते हैं कि आध्यात्मिकता अलग है, धर्म अलग है। धर्म मतलब रिचुअल्स, हम रिचुअल्स को नहीं मानते हैं, या ये कहें कि रिचुअल जो है अपने स्थान पर है, उसको डिनाई नहीं करते, लेकिन रिचुअल्स से जो है वो हर व्यक्ति को शांति सुख नहीं दे सकते हैं।
अच्छा। लेकिन
आध्यात्मिकता से सुख शांति दे सकते हैं।
लेकिन इस हिसाब से देखा जाए तो जो बाहर के लोग हैं, जैसे आप brahmakumaris में हैं और बाहर के लोग हैं, तो वो धर्म को और आध्यात्मिक को अगर आप कहते हैं कि जोड़ा नहीं जाता है, तो धर्म अलग है फिर?
धर्म मतलब रिचुअल, तो रिचुअल चीज़ जो है वो स्थूल होती है, आध्यात्मिकता जो है सूक्ष्म होती है।
मतलब
आध्यात्मिकता आत्मा से कनेक्ट करती है। तो हम कौन हैं?
ओके।
हम शरीर नहीं हैं, हम आत्मा हैं, आध्यात्मिक हैं ओरिजिनली।
हम्म।
लेकिन हमने अपने को एक चोला दे दिया है, मैं हिंदू हूँ, मुसलमान हूँ, सिख हूँ, ईसाई हूँ। तो ये चोला जो है वो मनुष्य के मन को विकृत कभी कभी कर देता है और उसमें डिफरेंस ऑफ ओपिनियन आ जाती है।
हम्म।
आध्यात्मिकता में ये डिफरेंस ऑफ ओपिनियन सारे ख़त्म हो जाते हैं।
अच्छा।
क्यों? क्योंकि हम सब एक परमात्मा की संतान हैं।
हम्म।
वहाँ पर धर्म की बात नहीं आती, क्योंकि इसमें परमात्मा का कनेक्शन आता है। सभी लोग जब मानते हैं कि भगवान एक है, ईश्वर एक है, अल्लाह एक है, तो जब उसको मानते हैं तो उससे कनेक्ट हो जब हो जाते हैं तो हमारा आत्मा से, आध्यात्मिकता से कनेक्ट हो जाते हैं।
हम्म।
तो आत्मा से कनेक्ट होना मतलब उनको आत्मा का सच्चा ज्ञान चाहिए।
अच्छा। हम्म।
तो इसलिए हम रिचुअल्स को नहीं मानते हैं। रिचुअल्स जो है वो अपने स्थान पर है, और रिचुअल्स के अगर हम उस बातों में जाएंगे तो क्या होगा, डिफरेंस ऑफ ओपिनियन होगी। आध्यात्मिकता में कोई डिफरेंस ऑफ ओपिनियन नहीं, क्योंकि इस विद्यालय के अंदर हर रिचुअल को मानने वाले, हर मजहब को मानने वाले लोग आते हैं।
हम्म।
हिंदू भी आते हैं, मुसलमान भी आते हैं, सिख भी आते हैं, पारसी भी आते हैं, ईसाई भी आते हैं, और सभी ये कहते हैं परमात्मा एक है।
हम्म। इसी बिल्कुल, बिल्कुल, बिल्कुल। हम्म।
तो जब हम कहते हैं कि जब वो एक है आप मानते हो तो उससे शक्ति लीजिए, तो उसका सत्य परिचय देते हैं।
अच्छा।
इस आर्ट गैलरी के माध्यम से उस परमात्मा पिता का हम सत्य परिचय लोगों को बताते हैं और उससे उसको योग कैसे किया जाए उससे उसको कनेक्ट करते हैं।
हम्म।
तो इसमें राजयोग के बारे में बताते हैं, आत्मा के बारे में बताते हैं, परमात्मा के बारे में बताते हैं, और हमारी जो जीवन के अंदर जो वैल्यूज हैं, वैल्यूज हमारी धीरे धीरे ख़त्म हो गई, जिससे हमारे रिलेशनशिप ख़राब हो गए।
हम्म।
आज कितने पवित्र रिलेशन थे, वो पवित्र रिलेशन जो है आज टोटली क्या हो गया, डिलीट हो गया, या जीवन के अंदर है ही नहीं, अगर है भी तो बहुत परसेंटेज कम हो गई।
हम्म। बिल्कुल।
तो इन बातों को लेकर के हम आर्ट गैलरी बनाते हैं और उसमें ध्यान रखा जाता है कि जो डाउन ट्रेडर्स के लोग हैं उसको भी कैसे ऊपर उठाया जाए, उनके लिए क्या आवश्यकता है। जैसे आज हम उसमें हम योगिक खेती के बारे में बताते हैं, हमारी जो विंग्स बने हुए हैं उनके बारे में बता जाते हैं कि सर्व के सहयोग से सब सुखमय संसार।
जी। हम्म।
पत्रकार जो वो कहते हैं कि आचरण करें।
हाँ, आपका एक ये भी मैंने सुना कि 2016 में राजस्थान गौरव अवार्ड मिला आपको, और साथ ही साथ में आपकी ये चार बातें बहुत ध्यानपूर्वक आपसे मैं पूछना चाहती कि आपके चा, आप चार विंग में काम सेवाएं आपके देते हैं, जैसे मीडिया विंग है और एडमिनिस्ट्रेशन विंग है, ज्यूरिस्ट विंग है, पॉलिटिकल विंग है। मेन मैं आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि पॉलिटिकल विंग और ज्यूरिस्ट विंग, इसमें आपने कैसे सेवाएं की?
हमारा मकसद ये रहता है कि वो किसी भी प्रोफेशन में जुड़ा हो,
हम्म।
और क्या होता है कि लोगों के अंदर खास करके बहुत अहम रहता है जो जज होते हैं, वकील होते हैं, जो नेता होते हैं, उनके अंदर एक बहुत अहम रहता है।
बिल्कुल, बिल्कुल।
तो जल्दी से वो brahmakumaris से कनेक्ट, कनेक्शन में आना, क्योंकि जूरिस्ट के अंदर तो उनको ओथ दिलाई जाती है कि आप किसी भी धर्म संस्था में नहीं जा सकते हैं।
हम्म।
जब वो जज बनता है, वो चाहे छोटी पोस्ट पे हो, एस डी एम हो, क्यों किसी भी पोस्ट पे हो, तो उनको ये ओथ दिलाई जाती है कि किसी भी आप धर्म संस्थाओं से नहीं जुड़ सकते हैं।
अच्छा। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा।
तो ऐसे जो प्रोफेशन के लोग हैं उनका रोल बहुत महत्वपूर्ण है।
हम्म।
वो महात्मा गांधी जी ने भारत में स्वतंत्रता दिलाई, वो भी एक वकील थे।
जी।
तो ऐसे जो प्रोफेशन के लोग हैं उनका रोल बहुत बड़ा है, लेकिन वो इस मार्ग पे चलने के लिए उनको बहुत मुश्किल होती है, क्योंकि उनके प्रोफेशन में वो बात कही जाती है कि आप जो जजशिप ले लेता है उसको ओथ दिलाई जाती है कि वो आप इसमें नहीं जुड़ना, कोई भी धर्म संस्था में नहीं जुड़ना डायरेक्टली, तो नहीं आता है।
हम्म।
तो हमने या पर्सनली मैंने ये सोचा कि जो टास्क है या जो हमारे सामने चैलेंज है उस चैलेंज को स्वीकार किया जाए,
क्या बात है। अच्छा।
क्योंकि दूसरे जो विंग्स बने हुए हैं, दूसरे जो लोग हैं, जैसे मान लो एजुकेशन विंग है, हमारी कृषक विंग है, किसान रूरल विंग है, मेडिकल विंग है, तो ये ये सारे लोग तो इजीली brahmakumaris के या किसी भी धर्म संस्था से कहीं न कहीं जुड़े रहते हैं।
हम्म। हम्म।
तो जो लोगों को एक बैरियर है, तो मैंने अपने आप को ये समझा कि इन बैरियर को हटाना है और इन लोगों के पास मुझे पहुंचना है।
ओके। हम्म।
और मैंने अपना माइंडसेट ऐसा किया, क्योंकि मुझे कभी भी किसी से वो ऐसा ये अनुभव नहीं होता है कि बहुत बड़ा व्यक्ति है, मुझे ज़रा भी झिझक नहीं आती है। क्यों? मैं ये समझता हूँ भगवान का बच्चा है।
हम्म।
वो इस प्रोफेशन से जुड़ने के लिए, जुड़ने के कारण उसको शपथ दिलाई गई है, लेकिन वो भी एक आत्मा है, वो भी भगवान का बच्चा है, इसको भी उसके अधिकार से वंचित नहीं होना चाहिए। इस बात को मन में रख करके मैं उन लोगों से मिलता रहा।
हम्म। और ये दोनों विंग बहुत ही आ, कहा जैसे जहाँ तक सोचा था टफ मुझे लगते हैं।
हाँ, क्योंकि वो जल्दी से अपॉइंटमेंट भी नहीं देते हैं।
ऐसे इनको बताएं। हम्म।
कोई भी जज है, हाई कोर्ट का जज, सुप्रीम कोर्ट का जज, वो पब्लिक को जल्दी से अलाउ नहीं करते।
हम्म।
तो इसलिए मैंने बचपन से ये सीखा, जो चीज़ कोई नहीं कर सकता वो मुझे करना है।
जरूर।
और मुझे लगा कि ये बहुत सहज भी है। जो लोगों के एक पिक्चर बना दिया है पब्लिक ने, वैसा नहीं है, क्योंकि वो अंदर में खोजते हैं, चाहते हैं, लेकिन उनके पास पहुंचते नहीं लोग। तो मैंने सोचा ये काम मैं करूं।
क्या बात है। <laughs> ये तो आपने <laughs> बिल्कुल।
इसलिए तो इसलिए उनके पास मैं पहुंचता गया और वो ब्रह्मा कुमारी के नज़दीक आते गए। सुप्रीम कोर्ट के अनेक जज को लेके आया, इवन की चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा जी को भी लेके आया,
क्या बात है, अच्छा, बहुत अच्छी बात है।
और हाई कोर्ट के, हमारे उड़ीसा हाई कोर्ट में मोस्टली जो भी आज हैं और जो पहले रिटायर भी हो गए हैं, उन सबको लेके आया उनके साथ।
हम्म। ये चार विंग में आपने बहुत एक अच्छे से कार्य किया, सेवाएं की।
और ऐसे ही हमारे अनेक एम एल एज को लेके आया, अनेक मिनिस्टर को लेके आया।
हम्म।
मेरे को लगा कि कुछ डिफ़िकल्ट नहीं है, ये आत्माएं भी अंदर में चाहते हैं, आध्यात्मिकता की तरफ जाना चाहते हैं।
चाहते हैं, परमात्मा की खोज है। हम्म।
तो मैंने उनको ये समझाया कि धर्म अलग है, आध्यात्मिकता अलग है, इसलिए आपको इस बारे में जरा भी सोचने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप भगवान को तो मानते हैं, भले ही आपको दिलाई गई कि आप पब्लिक में नहीं जाओ, किसी धर्म संस्था में नहीं जाओ, लेकिन आप जैसे अपने पिताजी को मानते हैं, आपको जन्म देने वाला कोई तो है ना, आपके पिताजी हैं या चले गए जो भी हैं शारीरिक पिताजी, ऐसे ही आत्मा का पिताजी है वो, तो इससे धर्म का कोई लेना देना नहीं। तो उनके दिमाग में इस बात को अच्छा लगा, उन्होंने इस बात पर विचार किया, क्योंकि विचार विचारपति उनको कहते हैं, तो नज़दीक आते गए, हमें भी अच्छा लगा।
बहुत अच्छा लगा आपका ये जीवन सुनकर और मुझे उम्मीद है कि आप हमारे इस कार्यक्रम में आते रहें और अपने ज्ञान से हम मुझे खासकर और हमारे दर्शकों को भरपूर करते रहे। भाई साहब, बातें हमारे काम के में आपका बहुत बहुत आने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।
ओके जी, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया है।
मित्रों, आज आपने बातें हमारे काम के में बहुत ही गुह्य बातें आ, सुनी होंगी, समझी होंगी, जिसका मैं अभी व्याख्या आपको नहीं कर सकती हूँ क्योंकि उसको समझने के लिए बहुत ही आ, एक विस्तार पूर्वक बैठ के सुनना पड़ेगा। हो सकता है इस एपिसोड को रिपीट करके देखिए और बार-बार सुनते रहिए और अपने जीवन में कुछ अमल करते रहिए। अगली कड़ी में एक नए मेहमान के साथ आपके समक्ष फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। नमस्कार, ओम शांति।